इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Digegut Oral Suspension डायरिया के इलाज के लिए इस्तेमाल की जाने वाली एक प्रिस्क्रिप्शन दवा है। यह दवा आंत में अच्छे बैक्टीरिया के संतुलन को बहाल करके एक प्रोबायोटिक काम करती है जो एंटीबायोटिक दवाओं के उपयोग के बाद या आंतों के संक्रमण के कारण परेशान हो सकती है। Digegut Oral Suspension भोजन के साथ या उसके बिना खुराक और अवधि में डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार लिया जाता है। आप इस दवा को ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन यानी कि ओ आर एस के साथ ले सकते हैं, क्योंकि यह पर्याप्त तरल और इलेक्ट्रोलाइट प्रतिस्थापन प्रदान करने में मदद करेगा। आपको दी जाने वाली खुराक आपकी स्थिति पर निर्भर करती है और आप दवा के प्रति कैसी प्रतिक्रिया करते हैं। आपको यह दवा तब तक लेनी चाहिए जब तक कि आपका डॉक्टर आपको रुकने के लिए न कहे। अपने चिकित्सक को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं, क्योंकि कुछ इस दवा से प्रभावित हो सकती हैं या प्रभावित हो सकती हैं। सबसे आम दुष्प्रभाव सूजन और पेट फूलना है। इनमें से अधिकांश अस्थायी हैं और आमतौर पर समय के साथ हल हो जाती हैं। अपने चिकित्सक से सीधे संपर्क करें यदि आप इनमें से किसी भी दुष्प्रभाव के बारे में चिंतित हैं। इस दवा को लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आपको लीवर या किडनी की समस्या है। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।